हे दोस्तों, welcome back to LT family. आज मैं आपसे थोड़ा सा ऐसे के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ जो कि cgl mains और MTS में भी पूछा जाता है और आने वाला है एग्ज़ाम MTS का भी। तो हम लोग डिस्कस करते हैं कि कैसे एक अच्छा Essay writing किया जा सकता है। सो मैं हूँ आशीष और चलिए शुरू करते हैं। आपको पहले सबसे ज़रूरी जो चीज़ है, मैंने जितना इसके बारे में सर्च किया है, अलग अलग जो टॉपर्स हैं IAS के भी, उनके इंटरव्यूज़ वगैरह देखें, तो सबका मैंने कंक्लूज़न लगा मिला कि मतलब सबका कंक्लूड करके ये चीज़, ये मैंने ओवरव्यू बनाया है। सबसे ज़रूरी चीज़ है, अगर आप देखो इसके लिए Essay writing के लिए, तो वो है अंडरस्टैंडिंग। आपको टॉपिक हो सकता है कि बहुत नॉर्मली जनरल टॉपिक ही आते हैं ssc के एग्ज़ाम्स में बहुत ज़्यादा, ठीक है। 2016 में जैसे कि भूकंप पे आ गया, वो बहुत ईजी टॉपिक आ गया तो भी, और उसके अलावा कभी जैसे GST या डिजिटल इंडिया, इस तरीके से जो जिसे आपको न्यूज़पेपर पढ़ने की ज़रूरत है, वैसे टॉपिक नॉर्मली आते हैं। एक 2016 का एक्सेप्शन रहा cgl का। तो जनरली आपको करना क्या है कि उस टॉपिक को पहले अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, उसके बाद आपको उसके जो ऐसे हैं उसके पार्ट्स को समझना ज़रूरी है कि कैसे ऐसे को लिखा जाता है। बेसिकली ऐसे लिखने के लिए तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। सबसे ज़रूरी चीज़ होती है, फर्स्ट है इंट्रोडक्शन। और आप सबसे बढ़िया इंट्रोडक्शन एक कोट के साथ शुरू करते हैं। आप किसी फेमस व्यक्ति का कोट है, महात्मा गांधी हैं, मदर टेरेसा हैं, ठीक है, अब्दुल कलाम जी हैं, या कोई भी ऑथर है, कोई भी पर्सन है, मार्टिन लूथर किंग जूनियर हैं जिन्होंने अमेरिका में रेवोल्यूशन ले आया, या फिर मिस्टर वॉशिंगटन हैं, दलाई लामा हैं, ठीक है। इन सभी लोगों के आप कोट्स के साथ शुरू कर सकते हो। और ऐसे ही कोट के साथ शुरुआत करने से बहुत इंप्रेशन पड़ता है। अब इन्वर्टेड कॉमा में, अब ssc में तो बॉक्सेस में आता है, तो आप बॉक्स में इन्वर्टेड कॉमा में लिखिए और फिर स्टार्ट कीजिए। मैं आपको बॉक्स के थ्रू ही बता दूंगा कि कैसे उसको लिखना है। आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए अगर आपको उसका कोई सैम्पल चाहिए कि कैसे बॉक्स में प्रैक्टिस करना है और कैसे बॉक्स में लिखा जाता है, तो उसके लिए भी मैं आपको गाइड कर दूंगा। ओके, अभी मैं सिर्फ बात कर रहा हूँ कि कैसे लिखा जाए, क्या क्या ज़रूरी चीज़ें होती है, ठीक है। सेकंड चीज़ होती है बॉडी। इंट्रोडक्शन आपने दे दिया एक कोट के साथ में, फिर थोड़ा सा बता दिया कि कैसे जो डिफाइन कर दिया, सपोज GST है तो आपने डिफाइन कर दिया कि GST होता क्या है। फिर उसके बाद आपने, मैं एग्जांपल से अभी बताऊंगा आपको, आपने बॉडी लिख दी उसकी। बॉडी मतलब पैराग्राफ चेंज करके आपको 3-4 चीज़ें उसके बारे में जो भी अभी करंट इवेंट चल रहा है उनको, और उसके बाद कंक्लूज़न। लेकिन ये जो चीज़ है आपको रफ में पहले हो सके तो या माइंड में ही एक रफ में आइडिया बना लेना है, और हो सके तो कहीं पे पॉइंट्स लिख लेना है। आपको अगर जैसे वो पेपर मिलेगा तो लास्ट में कहीं पे आपको हल्का सा कहीं पे लिख लेना है। कोट्स आपको हो सके तो आप 2-4 कोट आप हमेशा 4-5 कोट अपने फ़ोन के स्क्रीन पे रख सकते हैं, जिन्हें आप बार बार देख के याद कर लेंगे। उसके बाद फिर जैसे ही आप एग्ज़ाम आता है तो आप देख लीजिए कि क्या टॉपिक आप चूज़ कर रहे हैं और इसके हिसाब से वो कोट लिख दीजिए। उसका बहुत अच्छा इंप्रेशन पड़ता है एग्जामिनर पे, जो कॉपी चेक करते हैं उनके ऊपर बहुत अच्छा एक इंप्रेशन पड़ता है। फिर आप पहले पैराग्राफ में इंट्रोडक्शन लिख दिया, फिर सेकंड पैराग्राफ में आपने बता दिया, फिर एक और पैराग्राफ, फिर एक और पैराग्राफ, ठीक है। उसके बाद लास्ट में कंक्लूजन लिखा और उसको एक कोट के साथ में लास्ट में जब आपका जैसे ख़त्म हो गया, फिर वहाँ पे एक इन्वर्टेड कॉमा में एक कोट लिख दिया। और ज़रूरी नहीं है कि आप वर्ड बाय वर्ड याद रखो, अगर आपको वर्ड बाय वर्ड याद नहीं है तो उसका आप जो है कुछ मीनिंग, लेकिन ऐसा नहीं कि इन्वर्टेड कॉमा में अगर आप लिख रहे हो ना तो आपको एग्जैक्ट याद होना चाहिए। अगर एग्जैक्ट नहीं याद हो तो आप विदाउट इन्वर्टेड कॉमा की जो उसको ही थोड़ा सा वर्ड्स को आगे पीछे करके उसका मीनिंग चेंज ना हो, उसको आप आगे पीछे करके लिख सकते हो, इसलिए ये इतना मुश्किल नहीं है, ठीक है। अब ये एक चीज़ है कि आपका जो अंडरस्टैंडिंग है ऐसे का, नॉर्मली क्या होता है कि ऐसे कई बेसिस पे होते हैं, सोशल होता है और इकोनॉमिकल होता है, मतलब कंट्री के इकोनॉमी के बेस पे होता है, सोशल इश्यूज़ पे होते हैं और आपके पर्सनल भी कुछ एक्सपीरियंसेस हो सकते हैं। तो इन सब को मिला के जो ये ग्रे एरिया, जो बीच के एरिया होता है ना, उसमें आपका ऐसे लिखना चाहिए, ठीक है। आपको इस एरिया में यहाँ पे आपका ऐसे होना चाहिए जिसमें कि हर एक प्लेटफॉर्म का आप एक तरफ बायस होके मत लिखो, सिर्फ एक ही तरफ का व्यू रख के मत लिखो, उसके अगेंस्ट ही लिख दिया या पूरा उसके फेवर में ही लिख दिया, नहीं। हर चीज़ का कोई ना कोई प्लस और कोई ना कोई माइनस होता है, चाहे कोई भी टेक्नोलॉजी आई है, कुछ भी आया है, चाहे स्मार्टफोन्स है, कंप्यूटर है, कुछ भी है, तो उसके कुछ फ़ायदे नुकसान होते हैं, प्रोज एंड कॉन्स होते हैं। तो आपको इसलिए ये लिखना बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं कि इफेक्टिव ऐसे लिखा कैसे जा सकता है। इफेक्टिव ऐसे के लिए बहुत ज़रूरी चीज़ है ये चार इंग्रेडिएंट्स। जैसे एक सब्जी बना दी है तो उसमें मसाले ज़रूरी होते हैं, तो ये चार मसाले हैं। एक तो करंट एग्जाम्पल्स, कोई भी करंट इवेंट के एग्जाम्पल, उसके बाद आप फिगर्स यूज़ करो, डेटा यूज़ करो, ईयर्स लिखो, ठीक है, कितने लोग इन्वॉल्व हैं, सपोज कोई फेमाइन है, कोई बाढ़ आया है, कोई भुखमरी है, तो वहाँ पे कैसे क्या उस किस ईयर पे क्या डेट हुआ, कितने लोगों का हुआ, क्या धनराशि उनको मिली, इस तरीके से। फिर इश्यूज़ को कोरिलेट कीजिए, प्रीवियस गवर्नमेंट के अभी के जो हालत हैं, या उससे उस एरिया के जो भी इश्यूज़ थे पहले भी, जैसे बिहार में बाढ़ आता है अभी भी आता है, उसके लिए क्या मेजरमेंट किया गया, क्या इम्प्रूवमेंट आए हैं और क्या चीज़ें अभी और होनी चाहिए। और जो आप अगर बुलेट पॉइंट्स में अगर लिखते हो तो बहुत आपका वो चीज़ इफेक्टिव हो जाती है, अगर आप एग्जामिनर को पढ़ने में आसानी हो जाती है। और अच्छी बात यह है कि बॉक्सेस में है तो आपको बुलेट पॉइंट्स में लिखने में बहुत ईजी रहेगा। वैसे भी एग्जामिनर हर वर्ड पढ़ेगा तो वहाँ पे भी आप बुलेट पॉइंट का यूज़ कर सकते हैं। ओके, इसके बाद नेक्स्ट है एक एग्जाम्पल कि जीएसटी। सपोज जीएसटी का आपको एग्जाम में आ गया तो सबसे पहले आपको डिफाइन क्या करना है, what is GST, goods and services tax. सिर्फ इतना नहीं, ये होता क्या है, इसने क्या किया है, किसको रिप्लेस करके आया है। तो बॉडी में आप लिख सकते हो इसको कि सेंट्रल टैक्स को रिप्लेस करके जीएसटी बिल आए हैं। ठीक है, इसके प्रोविजंस क्या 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 हैं उसके बारे में। फिर कंक्लूजन में आप, कंक्लूजन हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए। ठीक है, वो आपकी पर्सनालिटी, एक्चुअली ये पर्सनालिटी की टेस्ट होती है कि आप किसी भी इशू को लेते कैसे हो, आप उसको जज, क्योंकि आप एक ऑफिसर बने हुए तो आपको जजमेंट आपका क्लियर होना चाहिए, पॉजिटिव और नेगेटिव आप उसमें डिफाइन कर सको कि किसी चीज़ में अच्छी बुरी चीज़ें क्या क्या हैं, और उसको पॉजिटिव एस्पेक्ट लेके ही आप एंड करो। कि उससे आपका क्या दिखता है कि आपकी पॉजिटिव पर्सनैलिटी दिखती है कि आप किसी चीज़ को पॉजिटिवली लेते हो और आगे उसको पॉजिटिवली ही फॉरवर्ड करके सिर्फ अच्छे पॉइंट्स के साथ ही, कहते भी हैं कि लाइफ में हमेशा पॉजिटिव साइड देखना चाहिए, नेगेटिव को तो नेगेटिव को इग्नोर तो करना चाहिए, लेकिन पता भी होना चाहिए कि क्या नेगेटिव है ताकि उसको रिजॉल्व भी कर सकें। इग्नोरेंस से क्या होगा कि वो बढ़ता चला जाएगा। तो पॉजिटिव के साथ साथ नेगेटिव का पता होना ज़रूरी है ताकि उसको ठीक किया जा सके और उसको भी पॉजिटिव में कन्वर्ट किया जा सके। तो आप बेनिफिट ले सकते हो कि जैसे for industries and businesses, for central and state government, कि अब एक ही कॉमन पूरे इंडिया का एक ही टैक्स हो गया है, तो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट को अब आसानी हुई है, इंडस्ट्रीज़ और बिजनेस पर्सन को भी आसानी हुई है कि उनको अब समझने में मुश्किलें नहीं हैं, एक ही कॉमन हो गया हर स्टेट के लिए, तो अलग अलग नहीं करना पड़ रहा है। ठीक है, उसके बाद फिर कंज्यूमर्स के लिए भी, जो कंज्यूमर है, जो भोक्ता है, उनको भी इसका फ़ायदा मिला है। इस तरीके से आप इसको डिफाइन कर सकते हैं। और इससे पॉजिटिव काफ़ी उम्मीदें हैं, काफ़ी कंट्रीज़ में सक्सेसफुल रहा है, तो हमारी कंट्री में भी इसका थोड़ा इम्प्लीमेंटेशन में टाइम लग सकता है, पर इसके बहुत सारे नतीजे पॉजिटिव में आ रहे हैं और आएंगे आगे चल के भी। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आप चाहते हैं कि मैं इनको अच्छे से डिटेल में और एक्सप्लेन करूं, ठीक है, तो आप मुझे कमेंट करके बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि मुझे पता चल सके कि ये वीडियोस आप तक पहुंच रहा है, ये इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच रही है, और मुझे भी मोटिवेशन मिले कि मैं इसके बारे में और रिसर्च कर सकूं और अच्छे अच्छे जो टॉपर्स हैं उनकी वीडियोस, उनके नोट्स को मैं आप तक पहुंचा सकूं।
सो हमेशा की तरह thank you for watching this video guys. अगर आपने बेल आइकन नहीं दबाया तो उसको प्रेस कर दीजिए और सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए, और आपके जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं, जो भी चीज़ें आप चाहते हैं वो आप कमेंट करके बताइए। और आप मुझे अनअकैडमी पे भी फॉलो ज़रूर कीजिए, वहाँ पे अभी मैं ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस डाल रहा हूँ जो इस चैनल पे नहीं है, वो वहाँ पे मिल जाएंगे आपको। Ashish Singh 0712, या सिर्फ आप ऐप डाउनलोड कीजिए अनअकैडमी का, उसमें एजुकेटर सेक्शन में जाके सिर्फ आप लिख दीजिए Ashish Singh, तो मेरी फर्स्ट आपका प्रोफाइल मिल जाएगा, ठीक है। वहाँ पे जाके आप जा सकते हैं और लिंक भी मैं अनअकैडमी का दे दूँगा कमेंट बॉक्स में भी और उसमें भी, डिस्क्रिप्शन में भी, तो ज़रूर फॉलो कीजिए। Okay, so take care and have a great day.